हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपका अपने official YouTube channel Manoj IAS में। अगर आपको यूपीएससी क्लियर करना है तो हमारे साथ जुड़ें और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ सदैव जुड़े रहें। और सबसे बड़ी बात है कि आज आपके सामने जो मैं चैप्टर लेकर आया हूं वह बहुत ही महत्वपूर्ण है, हमारे देश की बहुत महत्वपूर्ण संस्कृति है सैंधव संस्कृति। और सैंधव संस्कृति के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे और उसका कला। और पिछली वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं सैंधव कला तक के टॉपिक को पढ़े थे, अब इसको हम पढ़ेंगे कला से। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों कि सैंधव कालीन कला जो थी इसमें क्या-क्या चीज़ें प्राप्त हुई हैं। तो अब बात करते हैं सैंधव कालीन जो कला थी तो प्रस्तर मूर्तियां, एक प्रकार इसका है प्रस्तर मूर्तियां, पत्थर की जो मूर्तियां मिली हैं इसमें देखते हैं क्या-क्या मिला है। मोहनजोदड़ो से बारह प्रस्तर की मूर्तियां एवं हड़प्पा से तीन ऐसी मूर्तियां मिली हैं जो मोहनजोदड़ो से साल ओढ़े हुए सेलखड़ी की बनी संवरे दाढ़ी बाल मोटा अधरोष्ठ वाली मूर्ति खंडित शरीर जिसका एक हाथ टूटा हुआ है, मोहनजोदड़ो से भेड़ और हाथी की एक संयुक्त मूर्ति मिली है। आपको बता दें कि ये जो मूर्ति मिली है मोहनजोदड़ो से, साल ओढ़े एक पुरुष मिला है जिसे लोग पुरोहित की संज्ञा देते हैं। उसका होठ बहुत ही मोटा है, होठ क्या है, बहुत ही मोटा है और उसको जो है यहाँ से प्राप्त हुआ है। और दाढ़ी बाल ओढ़े हुए, दाढ़ी बाल उसमें है और साल ओढ़े हुआ है, ओठ बहुत ही मोटा है उसका, इस तरह की मूर्ति मिली है और वो खंडित है, टूट चुकी है और उसका एक हाथ टूटा हुआ है। और मोहनजोदड़ो से भेड़ और हाथी की एक संयुक्त मूर्ति मिली है जिससे ये पता चलता है कि उस काल में लोग जो है अब मनुष्य आ, मतलब अधिक एक से अधिक जीवों की कल्पना एक साथ करने लगे थे, एक साथ जो है करने लगे थे। और धातु की मूर्तियों की बात करें तो धातु की मूर्तियों में जो प्राप्त हुई हैं, धातु की मूर्तियों में सिंधु के लोग तांबा और टिन मिला करके मिश्रित धातु के रूप में कांस्य का निर्माण करना सीख चुके थे। मोहनजोदड़ो से दो तांबे की मानव मूर्ति तथा भैंसा व भेड़ की भी कांस्य मूर्तियां मिली हैं। हड़प्पा एवं चहुंदड़ों से बैलगाड़ी, इक्का गाड़ी प्राप्त हुई है। कालीबंगा से तांबा की वृषभ मूर्ति प्राप्त हुई है। कुत्ते की ताम्र मूर्तियां लोथल से प्राप्त हुई हैं। दायमाबाद से कांसे का एक पशु प्राप्त हुआ है।
मिट्टी की मूर्तियों की बात करें, अगर मिट्टी की मूर्तियों की बात करें तो मिट्टी की मूर्तियों के रूप में इसके लिए तांबा की काचली मिट्टी से मसाला तैयार कर बनाया जाता था। संभवतः यह लोक कला के रूप में विकसित हुई होगी, जो अधिकांशतः हाथ की बनी होती थी। नारी की मूर्तियां नर से अधिक हैं। सैंधव सभ्यता, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं सैंधव सभ्यता मातृसत्तात्मक सत्ता में विश्वास करने वाली एक सभ्यता थी। यही कारण है कि यहाँ से नारी की मूर्तियां पुरुष की अपेक्षा अधिक प्राप्त हुई हैं। पाकिस्तान के चार पाकिस्तान के कजाकिस्तान एवं हरियाणा के बनावली में हल के रूप में मिट्टी के खिलौना मिला है। हड़प्पा से मछली, कछुआ, घड़ियाल व मृण मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। मुहर, लगभग मुहर की बात करें सैंधव सभ्यता से तो लगभग 2000 मुहरें मिल चुकी हैं, जिनमें से 1200 सिर्फ मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। मुहरों का अधिकांश सेलखड़ी से बनी होती थी, वृत्ताकार व आयताकार होती थी और आकार में छोटी होती थी। इन पर कभी-कभी पशु का अंकन, कभी-कभी मुद्रालेख आदि छपे होते थे। इनका उपयोग अनुबंध के दस्तावेज अथवा व्यापारिक वस्तुओं की प्रामाणिकता स्थापित करने के लिए किया जाता था। मोहनजोदड़ो एवं लोथल से मानव की आकृति, मानव की, की आकृति अंकित मुहर मिली है। कुछ ऐसी मुद्राएं भी प्राप्त हुई हैं जिनकी निर्मित संश्लिष्ट है। एक मुद्रा में मानव का धड़ पर पशु का सिर वाला प्राणी बाघ से लड़ रहा है, जो गिल, गिलगामेश प्रतीत होता है। संभवतः यह विदेशी देवता है, गिलगामेश प्रतीत होता है। संभवतः संभव है कि ब्रह्मा के तीन सिर या रावण के दस सिर की शुरुआत वहां से हुई होगी। लोथल से फारस प्रकार का दो मुहा राक्षस वाला राक्षस की वाला मुद्रा मिली है। पशुपति शिव की मुहर मोहनजोदड़ो, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो से ताम्र पट्टिकाएं प्राप्त हुई हैं। मार्शल इस ता, इसे ताबीज कहते हैं, जबकि बी एस अग्रवाल ताम्र मुद्रा कहते हैं। लोथल से प्राप्त वृत्ताकार बटन के आकार का मोहर फारस का, जिसके दो तरफ हिरण व बीच में दो मुहा राक्षस खड़ा हुआ है। इस तरह की जो है प्रतिमाएं यहाँ से प्राप्त हो रही हैं। अगला है शिल्प एवं उद्योग की बात करें तो सैंधव सभ्यता का शिल्प और उद्योग भी बहुत ही विकसित अवस्था में था। <coughs> सोना, चांदी, तांबा, सोना, चांदी, तांबा, सोना, चांदी, सोना, चांदी, तांबा, कांसा एवं सीसा का ज्ञान सैंधव सभ्यता के लोगों को हो गया था। यह पॉइंट नोट करने लायक है। सोना, चांदी, तांबा, कांसा एवं सीसा का ज्ञान सैंधव सभ्यता के लोगों को हो गया था। सोने का कोई बर्तन नहीं मिला है, लेकिन सोने का कोई भी बर्तन यहाँ से प्राप्त नहीं होता है। मोहनजोदड़ो से चांदी के बर्तन पर लाल रंग, मजीठ का कपड़ा, मटीठ का कपड़, कालीबंगा से मिट्टी के बर्तन पर सूती वस्त्र की छाप, लोथल से मुद्रांक पर सूती वस्त्र की छाप, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश से बने वस्त्र के निशान, नेवासा से अंगूठी पर लिपटा रेशम जैसे प्राप्त होता है। इससे पता चलता है कि सैंधव सभ्यता में सूती वस्त्र उद्योग बहुत विकसित अवस्था में था। यही कारण है कि मिस्र वासियों ने सैंधव सभ्यता के वासियों को क्या कहा है? मेलुहा कहा है। मेलुहा का अर्थ होता है कपास उत्पादक, कपास उत्पादक होता है। वस्त्रों पर कढ़ाई भी होती थी, जैसा कि हम मोहनजोदड़ो से एक जो है जो आकृति प्राप्त हुई है, किसकी? साधु की आकृति जो प्राप्त हुई है, वह क्या कह रही है कि निश्चित रूप से इस तरह के जो है आकार प्रकार वहां से प्राप्त होते हैं, उस पर कढ़ाई हुई साल ओढ़ा हुआ है। अगर मृदभांड की बात करें, मृदभांड, मृदभांड की बात करें, चाक और हाथ दोनों से बने होते थे, मुख्यतः लाल एवं गुलाबी एवं कुछ पर काली रेखाओं से चित्र बने होते थे। धा-, हड़प्पा धात्विक उपयोगकरण, उपकरण निर्माण का केंद्र रहा होगा। सुक्कर में पत्थर के औजार बनाने वाली फैक्ट्री मिली है। यहाँ से चूना पत्थर के कारखाने का भी साक्ष्य प्राप्त हुआ है। मनका निर्माण उद्योग की बात करें तो चहुंदड़ो एवं लोथल, चहुंदड़ो, चाहुंदड़ो एवं लोथल में मनके बनाने का कारखाना, मनका बनाने में सबसे ज्यादा सेलखड़ी का उपयोग होता था। चहुंदड़ों से सेलखड़ी के मोहर एवं चल्ट के बटखरे मिले हैं। सीप उद्योग की बात करें तो बालाकोट, बालाकोट एवं लोथल अन्य उद्योगों में स्वर्णकार, शंख, सीप, हाथी दांत से विविध वस्तुओं का निर्माण होता था। पशुपालन की बात करें, पशुपालन, पशुपालन की अगर बात करें तो कुकुदमान बैल, कुकुदमान बैल का विशेष महत्व है। घड़ियाल का भी धार्मिक प्रयोजन रहा होगा। भेड़, बकरी, कुत्ता, हाथी, बाघ, सिंह सिंह नहीं मिला है। मुर्गी आदि को पालतू बनाया गया होगा। गुजरात के लोग हाथी पालते थे। गुजरात के लोग लोगों द्वारा हाथी का पालन किया जाता था। कालीबंगा से ऊंट की हड्डी हड्डियां मिली हैं, लेकिन ऊंट एवं घोड़े का अंकन मुहरों पर नहीं है। लोथल से घोड़े का जबड़ा एवं कालीबंगा से भी घोड़े के अवशेष मिलने की सूचना प्राप्त होती है। राणा घुंडई से के निम्न धरातल से घोड़े के दांत, चवर्णक दांत के अवशेष मिले हैं। पशुओं का इस्तेमाल कृषि कार्य, माल वाहन, मांस, खाल, बाल एवं ऊन के लिए संभवतः किया जाता रहा होगा। सैंधव सभ्यता के लोग पशुओं का उपयोग इन दो आकारों में करते थे। अब बात करें समाज, सैंधवकालीन समाज की अगर बात करें, शहर और गांव का विभेद स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। शहरी जीवन
और ग्रामीण जीवन का विभेद सैंधव सभ्यता में स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। शहर के दुर्ग और रिहायशी इलाके में विभाजन तथा विभिन्न आकार प्रकार के भवनों के अवशेष एवं कब्रगाह
से मिले विविध सामग्रियों में स्तर भेद के अलावा कलात्मक अवशेष के अनेक प्रकार जो समाज के आर्थिक स्तर पर स्तरीकरण का स्पष्ट दर्शन कराता है। पुरोहित वर्ग, प्रशासनिक वर्ग, व्यापारिक वर्ग, विविध शिल्पों से संबद्ध सामाजिक वर्ग, श्रमिक अथवा दास वर्ग के विद्वान रहने का संकेत मिलता है। हड़प्पा के श्रमिक आवास, हड़प्पा से एक आवास मिला है जिसे श्रमिक आवास कहा गया है, के आधार पर व्हील व्हीलर दास प्रथा के व्हीलर दास प्रथा, व्हीलर एक विद्वान थे जिन्होंने दास प्रथा के अस्तित्व को मानते हैं। समाज में महिलाओं की भूमिका का स्पष्ट पता नहीं चलता है। उनका कृषि में, कृषि समाज में उत्पादक महत्व रहा होगा। श्रृंगार प्रसाधनों का इस्तेमाल महिलाओं द्वारा करती, महिलाएं करती रही होंगी। नृत्य एवं ललित कला का भरपूर विकास सैंधव सभ्यता में हुआ था। देव समूह में महिलाओं को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था। हो सकता है कि सिंधु एवं उसके निकटवर्ती क्षेत्र मातृ प्रधान रहे होंगे। हालांकि राजस्थान एवं गुजरात के क्षेत्र में इस तरह का प्रमाण नहीं मिला है। कांस्य मूर्ति जो मोहनजोदड़ो में मिली है एवं अन्य नारी मूर्तियों के आधार पर देवदासी प्रथा प्रचलित होने का भी संकेत मिलता है। आपको बता दें, देवदासी क्या होती थी? एक प्रकार की वेश्या होती थी जो उस समय इसका उपयोग भी मिलता है कि उस समय ये जो है प्रचलन में रही होंगी। भोजन की बात करें तो सैंधव सभ्यता में भोजन शाकाहारी एवं मांसाहारी दोनों प्रकार का इस्तेमाल होता था। दूध के उपयोग के बारे में कोई स्पष्ट साक्ष्य प्राप्त नहीं होता। दूध और दूध से बनी हुई सामग्रियों का स्पष्ट पता नहीं चलता है। गाय की कोई मूर्ति नहीं प्राप्त होती है। सब्जी का उत्पादन नहीं होता होगा। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा कालीबंगा से अन्नागार मिला है। अन्न के उत्पादन का साक्ष्य मिला है कि सब्जी और भाजी का के उत्पादन का कोई साक्ष्य यहाँ से प्राप्त नहीं होता है। इससे ये पता चलता है कि सैंधव सभ्यता के लोग निश्चित रूप से इन सब चीज़ों का उपयोग नहीं करते रहे होंगे। वस्त्र एवं आभूषण की बात करें तो सैंधवकालीन समाज में वस्त्र एवं आभूषण की बात करें अगर तो वस्त्र एवं आभूषण सामान्यतया सूती वस्त्र, सामान्यतया सूती वस्त्र का उपयोग होता था। किसका उपयोग होता था? सामान्यतया सूती वस्त्र एवं सर्दियों में ऊनी वस्त्र का इस्तेमाल होता रहा होगा। समृद्ध लोग कढ़ाई किए वस्त्र भी धारण करते थे। ताम्र का उस्तरा मिलने से हजामत का संकेत मिलता है। सैंधव सभ्यता में ताम्र, तांबे का एक छुरा मिला है। तांबे का क्या मिला है? एक छुरा प्राप्त हुआ है, जिससे ये पता चलता है कि सैंधव कालीन लोग जो है निश्चित रूप से क्या करते रहे होंगे? दाढ़ी बनाते रहे होंगे, दाढ़ी बनाते थे। पुनः प्रस्तर मूर्तियों के पुरुष की मूछ पूरी तरह साफ है, जिससे स्पष्ट होता है कि यह कार्य होता रहा होगा। बाजूबंद, कंगन, झुमका आदि मिलने मिले हैं। हड़प्पा से सोने का कंगन, हड़प्पा से सोने का एक कंगन प्राप्त हुआ है। चहुंदड़ों से लिपस्टिक एवं मोहनजोदड़ों से गहने के ढेर मिले हैं। हड़प्पा से सोने की मनके वाले छह लड़ियों का हार भी मिला है एवं मोहनजोदड़ों से कार्नेलियन के मनके का हार मिला है। इसके लिए ताम्र, सोना, चांदी, सीप, हाथीदांत, लाजवर्द, गोमेद आदि का उपयोग होता था। कंघा का प्रयोग अवश्य होता रहा होगा, जैसा कि बाल विन्यास स्पष्ट होता है कि हड़प्पा में प्रसाधन पेटी भी प्राप्त हुई है। एक साधु जो मिला है, जिस जो खंडित मूर्ति है मोहनजोदड़ो से, वहाँ पर मैं आपको बता दूं कि वहाँ पर जो साधु मिला है उसकी जो बाल है, बाल संवरे हुए प्राप्त हुए हैं। इससे ये पता चलता है कि साधु जो है इस तरह का मतलब बाल संवारने का कार्य भी उस समय होता था। मनोरंजन के साधन की बात करें तो सैंधव सभ्यता में पासा खेलना।
होता था। हड़प्पा से पासा मिले हैं। शिकार होता था पशुओं एवं पक्षियों का द्वंद्व, मतलब पशु और पक्षी को लड़ाया करते थे। मछली मारना, नृत्य आदि से जीवन की एक रास्ता भंग होती थी। लोथल से पासा खेलने वाले एक बोर्ड का नमूना प्राप्त हुआ है। कटिया भी प्राप्त हुई है, मछली पकड़ने वाला कांटा भी प्राप्त हुआ है यहाँ से। इससे पता चलता है कि आदमी के मनोरंजन का साधन रहा होगा। अगला है सिंधुकालीन अगर समाज की बात करें, सिंधुकालीन समाज, सिंधु के नगरीकरण से उसका धर्म अभिन्न रूप से संबद्ध है। अभी तक उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर देवगण व पूजा पद्धति का ही संकेत हो पाता है। यहाँ से भी विविध, हाँ, यहाँ से भी विवादात्मक निष्कर्ष ही निकाले जा सकते हैं। जो भी हो, हड़प्पाई लोगों के जीवन के अनन्य पक्षों का अध्ययन के आधार पर कहा जा सकता है कि धर्म के पीछे भी उनका दृष्टिकोण उपयोगितावादी रहा होगा। अंत्येष्टि में शवकलश से पुनर्जन्म का प्रमाण मिलता है। आपको बता दें, अंत्येष्टि में जो कलश रखा गया है, कलश से पुनर्जन्म के प्रमाण के संकेत प्राप्त होते हैं। हड़प्पाई उत्पादन या अर्थव्यवस्था से संबंध पहलुओं से जुड़े विभिन्न अवलंबनों की पूजा की जाती थी। यद्यप कोई भी मंदिर का प्रमाण नहीं मिला है, किंतु मूर्ति पूजा व्यापक स्तर पर होती थी। इसके अलावा पवित्र स्नान, योग विधि, याज्ञिक पद्धति जो राजस्थान एवं गुजरात से मिली है, यज्ञ वेदिकाओं से स्पष्ट होता है, जहां मातृदेवी के समान मूर्तियां मिली हैं। जादू टोटम का प्रचलन रहा होगा, जादू टो, टो, टोने का भी प्रचलन इस काल में हुआ होगा। अगला है कुल्ली से सौम्य रूप में तथा जॉब से रौद्र रूप में साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कुल्ली से जो मूर्तियां प्राप्त हुई हैं वो सौम्य रूप में हैं, जबकि जाब संस्कृति से जो भी मूर्तियां प्राप्त हुई हैं वो रौद्र रूप में हैं, मतलब क्रोधी रूप में हैं। कुल्ली और यहाँ से जो रूप प्राप्त हुआ है, यहाँ से एक मुहर से सिर के बल खड़ी एक स्त्री है जिसकी योनि से एक वृक्ष उदित हो रहा है। इसे उर्वरा की देवी कहा जा सकता है। एक मुहर है, मुहर, इसमें एक स्त्री जो है सिर के बल खड़ी हुई है। एक स्त्री है जिसके पैर जो है ऊपर की ओर हैं और यह जो है इसके इस तरह से है और ये इस तरह से खड़ी हुई है, पैर का अंकन है और इसके नाभि है, नाभि से एक पौधा निकलता हुआ दिखाया गया है। इस तरह की एक मुहर प्राप्त हुई है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि नारी पूजा को राजाश्रय प्राप्त नहीं था, अन्यथा प्रस्तर की नारी मूर्तियां भी मिली होगी। मातृदेवी की पूजा के प्रसार में भूमध्य सागरीय मानव प्रजाति का योगदान सर्वाधिक रहा होगा। स्त्री देवी के पूजन में बलि का प्रचलन भी रहा होगा, क्योंकि सैंधव सभ्यता से एक ऐसी मुहर प्राप्त हुई है जिसमें एक वृक्ष की डाली है, डाली पे एक स्त्री पैर लटकाए बैठी हुई है और पैर लटकाए बैठी हुई है स्त्री। एक आदमी यहाँ से बकरी लेकर जा रहा है और बकरी और पीछे एक आदमी सामान लेकर आ रहा है काटने वाला स्थान, उसे निश्चित उसे उर्वरता की मतलब उसे देवी के रूप में उसका अंकन किया गया है। पुरुष देवता की अगर बात करें, पुरुष देवता तो इस कोट में पशुपति पूजा को सर्व महत्वपूर्ण माना जा सकता है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त लगभग नग्ना अवस्था में समाधिस्थ पशु पति शिव के रूप में मार्शल द्वारा अभिहित किया गया है, जिसके दोनों हाथ चूड़ियों से भरे हैं और इसके दाहिने तरफ एक हाथी और एक बाघ तथा बाईं तरफ एक गैंडा एवं भैंसा है और सिंहासन के नीचे दो हिरण अंकित हैं। मार्शल ने इसे रुद्र शिव कहा है। देवता के ऊपर सात अक्षरों की एक लिपि लिखी हुई है। जैसा कि आपको विदित ही है, सैंधव सभ्यता की लिपि आज तक पढ़ी नहीं गई है, अर्थात सैंधव सभ्यता के लिपि पढ़ना जो है नामुमकिन रहा है, इसको आज तक पढ़ा नहीं गया है। इसको पढ़ने के लिए अभी तक कोई भी विद्वान प्राप्त नहीं हुआ है। सैंधव सभ्यता के लिपि को पढ़ना अभी तक असंभव रहा है और यही कारण है कि इसको ऐतिहासिक काल में इस सभ्यता को नहीं रखा जाता है, ऐतिहासिक काल में इस सभ्यता को नहीं रखा जाता है। मोहनजोदड़ो एक पुरास्थल है, से एक ही मूर्ति है जिसके तीन मुख और कुछ इतिहासकारों ने इसकी पहचान त्रिमुखी ब्रह्मा से स्थापित की है। इसके अलावा मछली, शंख, चक्र आदि के आधार पर कुछ इतिहासकारों ने विष्णु के समान देवता की संभावना की ओर संकेत किया है। मातृदेवी की भांति पुरुष देवता की उपासना में भी बलि का प्रावधान रहा होगा। लिंग एवं योनि पूजा, लिंग एवं योनि पूजा होती रही होगी। लोथल एवं कालीबंगा से अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। लोथल में एक चबूतरे पर ईंट की बेदी, जली हुई हड्डी के मनके, मृदभांड एवं राख मिले हैं। कालीबंगा में निचले नगर के घरों में भी बेदी मिलने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आपको बता दें, लिंग और यौन पूजा जो आज भी प्रचलित है वह सैंधव सभ्यता से ही हमारे समाज में आज प्राप्त हुई है। पशु पूजा की अगर बात करें तो पशु पूजा की बात करें तो गणपति पूजा एवं वराह अवतार को इसी पशु पूजन से आरंभ माना गया है। पशुओं का कृषि एवं मालवाहन में इस्तेमाल ने हड़प्पाइयों की अर्थव्यवस्था में पशुओं को महत्वपूर्ण बना दिया और इसीलिए इन्होंने इनकी पूजा करने लगे। सबसे महत्वपूर्ण पशु एवं कुकुदमान बैल रहा होगा। सबसे महत्वपूर्ण पशुओं की अगर बात करें तो सैंधव सभ्यता से प्राप्त कुकुदमान अर्थात डीलदार बैल महत्वपूर्ण रहा होगा। इसके अलावा हाथी, बाघ, गैंडा, हिरण, बकरा, एक श्रृंगी पशु की पूजा हो की जाती होगी। गौ पूजन का प्रमाण नहीं प्राप्त होता, मतलब गाय की पूजा का कोई प्रमाण यहाँ से प्राप्त नहीं होता है। सैंधव सभ्यता के लोग बैल की पूजा करते थे, विशेष कर कूदमान बैल। मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक ताबीज में नाग को चबूतरे पर लेटा हुआ दर्शाया गया है। मोहनजोदड़ो से ही मिले एक मोहर में एक देवता के पीछे दोनों तरफ एक एक सर्प अंकित है। लोथल के तीन मृदभांडों पर सर्प की आकृति बनी है। वनस्पति पूजा में पीपल सर्वाधिक महत्वपूर्ण रहा होगा। मार्शल के अनुसार एक श्रृंगी पशु पीपल देवता का वाहन था। जलचक्र एवं स्वास्तिक चिन्ह सूर्य पूजा के प्रमाण को पवित्र माना जाता होगा। अंत्येष्टि संस्कारों की बात करें तो सैंधव सभ्यता में तीन प्रकार की, सैंधव सभ्यता में तीन प्रकार की क्या मिली हैं? अंत्येष्टियां मिली हैं। इसकी प्रधान विधियां प्रचलित थी। पहला पूर्ण समाधिकरण बहावलपुर से प्राप्त हुई है। पूर्ण समाधिकरण मतलब किसी व्यक्ति के मर जाने पर पूरी तरह दफना देने को पूर्ण समाधिकरण कहा गया है। फिर आंशिक समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण क्या होता था? मरे हुए व्यक्ति को पहले जंगलों में फेंक दिया जाता था और जब मनुष्य जो है मनुष्य को पशुओं द्वारा भक्ष लिया जाता था, तब जाकर के उसको जो है क्या किया जाता था, दफना दिया जाता था। क्या किया जाता था, उसको पुनः मिट्टी में दफना दिया जाता था। एक विधि यह प्रचलित थी, इसे आंशिक समाधिकरण कहा गया है। और इसके बाद दाह संस्कार की बात करें, इसके बाद एक तीसरी प्रकार की समाधि थी जिसको मनुष्य को जला दिया जाता था। कब्रिस्तान नगरों से बाहर बने होते थे। हड़प्पा से तीन कक्षों वाला कब्रिस्तान सैंतीस प्राप्त हुआ, इसको आर सैंतीस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आर सैंतीस कहा जाता है। आर सैंतीस क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें आर कैपिटल आर आकार में मूर्तियां दफनाई गई, मतलब कब्रें बनाई गई हैं और वह आर का आकार धारण करती हैं। इससे पता चलता है कि यह कोई न कोई एक धार्मिक प्रतीक रहा होगा, क्योंकि मरे हुए व्यक्तियों को इस क्रम में दफनाया गया कि वो आर का आकार, कैपिटल आर का आकार धारण कर लेते हैं। यहाँ से सेट भी प्राप्त हुए हैं। हड़प्पा में एक शव की ताबूत में रखकर दफनाया गया है। अगर हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा में एक शव को ताबूत में रखकर दफनाया गया है। सामान्यतया शवों का सिर उत्तर एवं पाव एवं पाव का जो है उत्तर एवं पाव जो है दक्षिण की ओर रखकर दफनाया गया है। गांव निर्माण में और इसको जो है एक जो है उसमें रख कर के दफनाया जाता था। और अपवाद स्वरूप रोपड़ में एक शव पश्चिम से पूर्व की ओर, कालीबंगा में दक्षिण से उत्तर की ओर दफनाया गया मिला। अपवाद हैं, आपको बता दें सामान्यतः सभी शव जो है उत्तर से दक्षिण की ओर जो है दफनाए जाते थे, लेकिन आपको बता दें अपवाद स्वरूप रोपड़ में एक शव जो है पश्चिम से पूर्व की दिशा में दफनाया गया मिला है और लोथल में पूर्व पश्चिम में दफनाया गया मिला है। कालीबंगा में दक्षिण उत्तर में दफनाया गया प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो तथा सुरकोटदा से, मोहनजोदड़ो जिसे मृतकों का टीला भी कहा जाता है, तथा सुरकोटदा से कलश समाधान का प्रमाण प्राप्त हुआ है। कालीबंगा एक और लोथल से तीन युग्म समाधान का प्रमाण मिला है। रोपड़ में एक कब्र में मालिक के साथ कुत्ते दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है। लो लोथल से ममी की आकृति भी प्राप्त होती है। यहाँ से एक ममी की आकृति भी प्राप्त होती है। मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो से बयालीस मानव कंकाल मिले हैं। कनेडी की मान्यता है कि इसमें सिर्फ एक की।
मृत्यु जो है, एक की मृत्यु गंभीर चोट और शेष की मृत्यु किसी अन्य कारण से हुई होगी। इन शवों को यथावत अंतिम संस्कार नहीं हुआ है। आपको बता दें, बयालीस नर कंकाल मिले हैं, उसमें से एक मनुष्य ऐसा है जिसको जो है चोट लगने से उसकी मृत्यु हुई है, बाकी शेष के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि उनकी मृत्यु कैसे हुई है। जो लाश जिधर थी उधर ही वो पड़ी हुई है, कोई उत्तर में बिखरा हुआ, कोई दक्षिण में, कोई किसी दिशा में विधिवत नहीं है, कोई इधर का उधर भटका पड़ा हुआ है, वहीं पर इनको यथावत प्राप्त किया गया है। इससे पता चलता है कि इन शवों का यथावत संस्कार नहीं हुआ है, या तो युद्ध में मारे गए होंगे या तो ये महामारी से मारे गए होंगे जिसको दफनाने वाला कोई रहा ही नहीं होगा। राजनैतिक संगठन की बात करें, स्टुअर्ट पिंगट, स्टुअर्ट पिंगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी माना है, जबकि बीबी लाल अनेक छोटे बड़े राज्य की बात करते हैं जिसका अलग-अलग मुख्यालय था। हड़प्पा का नृशास्त्रीय अध्ययन, हड़प्पा का नृशास्त्रीय अध्ययन, नृशास्त्रीय अध्ययन किया जाए तो भूमध्य सागरीय संभवतः सर्वाधिक आबादी इन्हीं की थी। इनके अलावा अल्पाइन, आच, नार्डिक, मंगोल, इनमें से इस सभ्यता के जन्मदाता कौन थे कहा नहीं जा सकता है। कालानुक्रम की बात करें तो जॉन मार्शल जो है कहते हैं कि तेरह सौ पच-, तेरह हजार दो सौ, तीन हजार दो सौ पचास ईसा पूर्व से दो हजार सात सौ पचास ईसा पूर्व तक इसका समय रहा होगा। हड़प्पा का काल निर्णय सारगौन शासक के आधार पर हुआ था, किंतु इसी की अंतिम तिथि अब 2400 ईसा पूर्व माने जाने के कारण 400 वर्ष पीछे स्वाभाविक रूप से खिसक गया। मार्टिमर व्हीलर महोदय हड़प्पा के काल को, मार्टिमर व्हीलर हड़प्पा के काल को 2500 से 1500 ईसा पूर्व मानते हैं। सीजे गैड जो है, गौड़ जो है, इसको तेरह, तेईस, दो हजार तीन सौ पचास से जो है 1700 ईसा पूर्व मानते हैं। फेयर सर्विस जो है 2000 से 1500 ईसा पूर्व मानते हैं। डीपी अग्रवाल जो है 2300 से 1750 मानते हैं। कार्बन पद्धति के आधार पर इसलिए तेईस सौ पचास, तेईस सौ से जो है 1750 इसका सबसे प्रमाणिक समय माना जा सकता है, क्योंकि इसी के आधार पर हम संभवतः इसके बारे में उचित, क्योंकि कार्बन डेटिंग एक ऐसा तथ्य है प्राचीन वस्तुओं को जानने के लिए इसके आधार से रेडियो कार्बन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रेडियो कार्बन भी कहते हैं, रेडियो कार्बन। और ये जो है हमेशा सही तिथि बताती है। तो रेडियो कार्बन पद्धति के आधार पर इसका समय जो बताया गया है वह 2300 से 1750 बताया गया, निश्चित रूप से सबसे सही रहा होगा। इसके बाद पतन संबंधी बात करें तो सैंधव सभ्यता का पतन कैसे हुआ? सैंधव सभ्यता के पतन की बात करें तो आर एल राइक्स एवं फेयरवेल सोसाइटी जो है सैंधव सभ्यता के पतन का कारण जलवायु परिवर्तन मानता है। क्या मानता है? जलवायु परिवर्तन मानता है। ये लोग कहते हैं कि सैंधव सभ्यता का पतन जो है जलवायु परिवर्तन के कारण हुआ होगा। मार्शल मैके एवं रास जो राव एवं एस राव इसको बाढ़ की विभीषिका मानते हैं, बाढ़ के कारण इसका पतन हुआ होगा। लैम्ब्रिक एवं जे एफ टेल्स भूतात्विक परिवर्तन को इसका कारण मानते हैं। गार्डन चाइल्स व्हीलर पिंगट आर्य आक्रमण मोहनजोदड़ो से एक साथ 42 नरकंकाल प्राप्त हुए हैं, जिनमें से एक गंभीर चोट से मरा है। एक जो है इसे कैसे मरा है? गंभीर चोट के कारण मरा हुआ। कैसे मरा हुआ है? गंभीर चोट से मरा हुआ है, इसे पता चलता है। और छह इधर बिथर हैं, इसको बाह्य आक्रमण कारण माना जा सकता है। और जबकि यू आर कैनेडी ने इसको महामारी माना है, जबकि मलिक पेसेल ने सभ्यता का की निरंतरता को इसका पतन का कारण माना है। विविध पुरातात्विक स्थलों से जो विविध प्रकार के विविध पुरातात्विक स्थलों से विविध प्रकार के जो सामग्रियां प्राप्त हुई हैं, अगर हम उनकी बात करें तो उससे क्या-क्या चीज़ें प्राप्त होती हैं उसकी बात करते हैं। तो सैंध, क्योंकि आपको बता दें कि अभी 2019 में तीन पुरास्थल सैंधव सभ्यता का दे दिया था, एक जो है उससे संबंधित नहीं था और उसमें से पूछ लिया था कि सैंधव सभ्यता से संबंधित कौन सा पुरास्थल नहीं है, तो सहगौरा उसमें आंसर था सहगौरा, क्योंकि अशोक द्वारा लिखवाया गया अभिलेख है सहगौरा अभिलेख, गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है, तो उसको छोड़ करके शेष सभी जो है सैंधव सभ्यता संबंधित थे। और कभी-कभी इनके बारे में कौन सी सामग्री किस पुरास्थल से प्राप्त हुई है यह पूछ लेता है, तो इसको जानना बहुत जरूरी होता है। हड़प्पा, इसका सबसे महत्वपूर्ण पुरास्थल जिसके नाम पर हड़प्पा सभ्यता इसका नाम भी रखा गया है, यह जो है प्राप्त होता है कहाँ से? हड़प्पा। मांटगोमरी जिला, वर्तमान नाम साहिवाल, पंजाब पाकिस्तान रावी तट पर बसा हुआ है। वर्तमान पाकिस्तान में है ये, और यह जो है साहिवाल इसका वर्तमान में नाम है। पंजाब पूर्वी पश्चिमी पंजाब अर्थात पाकिस्तान में रावी नदी के तट पर बसा हुआ था। प्रथम उल्लेख चार्ल्स मिंसन द्वारा 1826 ईस्वी में किया गया। अलेक्जेंडर कनिंघम ने अठारह और अठारह ईस्वी में सर्वेक्षण कर यहाँ सभ्यता होने के निष्कर्ष निकाला। खुदाई इसकी जो है दयाराम साहनी द्वारा कराया गया। कब कराया गया? 1923 से 25 ईस्वी तक। सामाजिक क्षेत्र की खुदाई डेल्स एवं मार्टिमर व्हीलर द्वारा कराया गया। अब तक हड़प्पा सभ्यता से नौ सौ इक्यानवे से अधिक मोहरें प्राप्त हो चुकी हैं, जो सिंधु सभ्यता से प्राप्त संपूर्ण मोहरों का लगभग बत्तीस प्रतिशत, बारह प्रतिशत है। कितना है? बारह प्रतिशत है। कितना है? बारह, छत्तीस दशमलव बारह प्रतिशत है। कितना है? छत्तीस दशमलव बारह प्रतिशत है। अर्थात लगभग जो है पैंतीस परसेंट से अधिक जो है, लगभग चालीस परसेंट यहाँ से प्राप्त होती हैं। हड़प्पा की एक मूर्ति में योनि से एक पौधा निकलता हुआ दिखाया गया है, जिसे उर्वरता की देवी माना जा सकता है। शहर पश्चिमी दुर्ग और पूर्वी रिहायशी इलाके में विभाजित था। इसका दुर्ग चारों तरफ दीवार से घिरा हुआ था। ये महत्वपूर्ण पुरास्थल है इसका। अगला आप देखिए हड़प्पा से और भी क्या चीजें प्राप्त होती हैं। हड़प्पा के अधिकतर साक्ष्य शहर के उत्तरी भाग से मिला है। यहीं से अन्नागार छह छह की दो कतारी में मजदूरों का आवास, सात घर उत्तर, आठ घर दक्षिण दिशा में आदि मिले हैं। यहाँ अन्नागार दुर्ग से बाहर अवस्थित है। हड़प्पा से नृत्य मुद्रा वाली एक नवयुवक की प्रस्तर मूर्ति काले पत्थर की प्राप्त हुई है, जिसकी तुलना नटराज से की जाती है। यहाँ से तांबे की इक्का गाड़ी जिसका पहिया ठोस है। यहाँ से सोने के मनके वाला हार तथा सात घनाकार पासे भी प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो के विपरीत हड़प्पा में पुरुष मूर्तियां अधिक हैं। एक पुरुष का धड़ प्राप्त हुआ है, संभवतः यह जैन मुनि होंगे। एक पुरुष का धड़ गर्दन प्राप्त हुआ है, जिसको जो है लोग जो है क्या कहते हैं, यह एक जैन मुनि होंगे, जैनों के मुनि रहे होंगे। सांप दबाए गरुड़ के चित्र वाला मोहर तथा मृदभांड पर अंकित बच्चे को दूध पिलाती हुई हिरनी प्राप्त हुई है। बच्चे को दूध पिलाती हुई हिरनी प्राप्त यहाँ से होती है। कब्रिस्तान क्षेत्र की बात करें तो कब्रिस्तान का क्षेत्र जो है जिसे आर सैंतीस कहा गया है, क्या कहा गया? कब्रिस्तान क्षेत्र आर सैंतीस डी, आर सैंतीस डी, ये इस तरह से आर बना हुआ मिला है। आर में कब्रिस्तान में जगह जगह जो है इस तरह से कब्र बनाए गए हैं जिससे आर आकार में हो जाता है। और इस यहाँ से कुल सत्तावन कब्रें मिली हैं। एक कब्र लकड़ी के ताबूत वाले है। समाधि एवं एच हड़प्पा सभ्यता के बाद के काल का रहा है। इसे एच काल भी कहा जाता है। कुछ विद्वानों ने इसका नाम एच काल और आर काल रखा है। मोहनजोदड़ो को सिंधी भाषा में मृतकों का टीला कहा जाता है। मोहनजोदड़ो को सिंधी की भाषा में, सिंध की भा, सिंधी भाषा में जो है मृतकों का टीला कहा जाता है। मोहनजोदड़ो की बात करें, मोहनजोदड़ो सिंध के लरकाना जिले में स्थित पाकिस्तान में है। वर्तमान में सिंधु नदी के बाएं किनारे पर है। 1922 ईस्वी में प्रथम इसका इसका प्रथम अन्वेषण आर डी बनर्जी के द्वारा इसके सात स्तरों की खुदाई, जिसके सातवें स्तर तक के स्तर के खुदाई जे एफ डेली ने की, ने सिंधु का नखलिस्तान भी कहते हैं, इसको सिंधु का नखलिस्तान भी कहा गया है। मोहनजोदड़ो के दुर्ग टीला को सुस्तूप टीला कुषाणकालीन कहा जाता है। पवित्र स्नानागार, अन्नागार संभवतः पुरोहित आवास। मोहन अन्नागार मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन है। कुआं में फर्नीदार स्नानागार में क्रांतिदार ईंट का प्रयोग हुआ है। बृहद अन्य बृहद स्नानागार फर्श पक्का है इसका। जिप्सन बिटुमिन का प्रयोग हुआ है बनाने में। के केंद्रीय भाग में जलकुंड एवं उत्तर दक्षिण में सीढ़ी नुमा जलाशय के दक्षिणी पश्चिमी छोर पर नाली है। तीन ओर बरामदे तथा कई कमरे हैं। एक कमरे में पानी भरने के लिए कुआं भी स्थित है। अन्नागार की बात करें, स्नानागार के पश्चिम में चबूतरे पर हैं। व्हीलर ने इसे अन्नागार कहा है।
सभा भवन दुर्ग के दक्षिण की ओर है। मैके ने इसे बाजार स्थल कहा है। सोलह मनकों का एक बैरक मिला है। मैके ने इसे दुकान कहा है, जबकि पिगट ने कुली लाइन कहा है। यहाँ से हड़प्पा सभ्यता के कुल लेखन सामग्री का लगभग छप्पन दशमलव छः सात प्रतिशत प्राप्त होता है यहाँ से। इसके बाद देखिए अगला है, यहाँ से मिले पत्थर की मूर्तियों में सर्वाधिक महत्व पुरोहित का धड़। पुरोहित की जो मूर्ति प्राप्त हुई, यहाँ से मिले पत्थर की मूर्तियों में सर्वाधिक पुरोहित का धड़ सेलखड़ी से निर्मित है तथा एक बैठे आदमी की आकृति अलावस्तर पत्थर की है, अलावस्तर पत्थर की है और एक मुद्रा पर एक देवता, पशु और सात नारियां तथा एक मुद्रा पर तीन बाघों के सिर एक साथ दिखाए गए हैं। इस तरह की आकृतियां भी यहाँ से प्राप्त होती हैं। एक चांदी के बर्तन में, एक चांदी, एक चांदी के बर्तन में कपड़े के अवशेष, मिट्टी की तराजू, बालों में लगने वाले पिन, सिलबट्टा तथा एक बसुला भी प्राप्त हुआ है। सेलखड़ी का एक मिश्रित पशु तथा कुत्ते की भी मूर्तियां मिली हैं। कांस्य की नृत्य करती हुई नर्तकी की मूर्ति मिली है, जो एच आर क्षेत्र से नग्न प्लुत मोम पद्धति मेडिटेरियन मूल की प्रतीत होती है। मोहनजोदड़ो से कोई कब्रिस्तान नहीं मिला है, लेकिन 21 कंकाल मिले हैं। 14 घरों में से 6 मुख्यतः गली से एक दूसरी गली से प्राप्त हुए हैं। हाथी का कपाल खंड मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। अब बात करते हैं चहुंदड़ो। चहुंदड़ो बहुत ही महत्वपूर्ण पुरास्थल है। सिंधु में मोहनजोदड़ो से 130 किमी दक्षिण में स्थित खोज उसकी 1931 में एनआरसी मजुमदार द्वारा खुदाई 103, 103 में मैं 1003 में मैके द्वारा, 103 में मैके द्वारा यहाँ से हड़प्पाकालीन तथा उत्तर हड़प्पाकालीन अवशेष मिले हैं। मुख्यतः दस्तकार एवं कारीगर लोग रहते थे। मुख्य प्रमुख दस्तकारी कार्य यहाँ के फेमस हैं। मनका बनाना, हड्डी की वस्तु बनाना और मुद्रा बनाना, तांबे एवं कांसे के औजार भी मिले हैं। कुछ विकार ईंटों के प्रमाण भी मिले हैं। ईंटों की बनी हुई भट्टी मिली है। बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ते का साक्ष्य भी चौहुदड़ों से प्राप्त हुआ है। आपको बता दें, लिपस्टिक का प्रमाण, लिपस्टिक का प्रमाण पकी मिट्टी की पाइप वाली नालियां, एक मुहर पर मनुष्य के साथ संभोग करता सांड, एक मुहर पर मनुष्य के साथ संभोगरत सांड, मिट्टी का मोर, एक मिट्टी की मोहर पर तीन घड़ियालों तथा दो मछलियों का अंकन मिलता है। यहाँ से एक पात्र में जला हुआ कपालखंड भी प्राप्त हुआ है चौहुदड़ों से। कालीबंगा देखें, कालीबंगा का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियां। यह राजस्थान का प्रमुख पुरास्थल है। यह जो है राजस्थान के गंगानगर, राजस्थान के गंगानगर जिले में घग्गर नदी सरस्वती के बाएं तट पर स्थित है। इसकी खोज अमलानंद घोष द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में ईस्वी में किया गया। खुदाई बीबी लाल एवं बी, बी के थापर के निर्देशन में उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी। दुर्ग एवं बस्ती दोनों दुर्गीकृत हैं, दोनों अलग-अलग सुरक्षा दीवारों से घिरी हुई हैं। यहाँ से एक पल्ले वाले दरवाजे का साक्ष्य भी प्राप्त हुआ है। यहाँ से भूकंप आने का प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है। यहाँ से पूर्व हड़प्पा सभ्यता का साक्ष्य भी प्राप्त होता है। कहाँ से? कालीबंगा से। यहाँ से पूर्व हड़प्पा का साक्ष्य जो मिला है कालीबंगा से। कालीबंगा से घर की कच्ची ईंटों के बने हैं, अलंकृत ईंट भी मिले हैं। जल निकासी का प्रमाण नहीं मिला है, लेकिन लकड़ी के पाइप के प्रमाण यहाँ से प्राप्त होते हैं। कच्ची ईंट के चबूतरे पर सात हवन कुंड कुएं के पास का साक्ष्य मिला है। एक से एक से हिरण की हड्डी भी प्राप्त होती है। यहाँ से जुते हुए खेत का साक्ष्य यहाँ से प्राप्त होता है। जुते हुए खेत के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त होते। बस्ती के बाहर मिला है। कम दूरी के खांचे में चना, जबकि दूर वाले में सरसों के प्रमाण। एक साथ दो फसलें मिले हैं। ऊंट की हड्डियां यहाँ से मिली हैं। संभवतः कालीबंगा संभवतः कालीबंगा मातृ देवी की उपासना के लिए लोकप्रिय नहीं थी। बेलनाकार मुहरें यहाँ से प्राप्त होती हैं, जो मेसोपोटामिया के मुहरों के समान हैं।
जल कपाली या मस्तिष्क शोधन की बीमारी के प्रमाण यहाँ पर प्राप्त होते हैं। लोथल एवं बुर्जहोम के समान चिकित्सा की टेपेंशन पद्धति प्रचलित थी। यहाँ के अनेक घरों में कुएं के भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं, जो यहाँ की सबसे बड़ी विशेषता थी, जो उस समय की उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का सूचक है। लोथल की बात करें तो लोथल गुजरात का प्रमुख पुरास्थल है। गुजरात के अहमदाबाद जिले में सरगवल गांव के पास 1955 से बासठ ईस्वी के मध्य आर एस राव के निर्देशन में खुदाई यहाँ पर हुई। दो मील के घेरे में बसा एक नगर जिसके छह खंड एक ही दीवार से घिरे हुए हैं। पक्की ईंटों से बनी चौदह एक दो सौ चौदह गुणित छत्तीस मीटर की गोदी यहाँ से प्राप्त हुई है और जो नहर के द्वारा भोगवा नदी से जुड़ी हुई है। उत्तरी दीवार से जहां जहाज का प्रवेश सेसनिक ने गोद गोदी को सिंचाई के लिए प्रयुक्त तालाब बताया हुआ है। नगर योजना की बात करें तो नगर योजना हड़प्पा मोहनजोदड़ो के समान ही यहाँ पर प्राप्त होती है। यहाँ से सोने यहाँ से सोने की हार, सेलखड़ी की मोहर, सीप एवं तांबे की चूड़ियां तथा मिट्टी के जार यहाँ से प्राप्त होते हैं। मनके बनाने के कई कारखाने यहाँ से प्राप्त होते हैं। अग्नि वेदिका के भी साक्ष्य यहाँ से प्राप्त होते हैं। जो अग्नि वेदिका मिली है उसको कुछ इतिहासकार जो है यज्ञ मानते हैं। कुछ इतिहासकार क्या मानते हैं? यज्ञ मानते हैं। क्या मानते हैं? यज्ञ का स्वरूप मानते हैं। यज्ञ होता था, लेकिन यज्ञ का स्पष्ट साक्ष्य यहाँ से प्राप्त नहीं होता है। इसके अतिरिक्त जो है यहाँ पर जो चीजें प्राप्त हुई हैं, जैसे मनके के कारखाने बनाने के लिए अग्नि वेदिका जो प्राप्त हुई है, इसे यज्ञ ना कहकर न तो ही मंदिर यहाँ से प्राप्त हो रही हैं। फारस फारस का एक मुहर मिला है, अनाज पीसने की चक्की का साक्ष्य मिला है, चावल के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त होते हैं, घोड़े का लघु मृण मूर्तियां यहाँ से प्राप्त हुई हैं, हाथी दांत का एक स्केल यहाँ से प्राप्त हुआ है। एक मनका का दरवाजा, एक मनका का दरवाजा मुख्य सड़क की ओर खुलने का प्रमाण भी मिलता है। लोथल से कुल 20 ककरे मिली हैं। एक कब्र, 20 कब्रें मिली हैं। एक कब्र में मानव के साथ बकरे का कंकाल भी मिला है। युगल समाधान के भी साक्ष्य होते हैं। अब यहाँ पर मनुष्य के साथ उसका प्रिय पशु दफनाने का साक्ष्य प्राप्त होने लगा है।
यहाँ से मिट्टी की ममी, यहाँ से मिट्टी की ममी, बटन के आकार की मुद्रा, एक आरी, तीन बेलनाकार मुहरें तथा एक मृदभांड पर चालक चालाक लोमड़ी की कथा का उदाहरण भी यहाँ से प्राप्त होता है। यहाँ से प्राप्त होता कहाँ से? काली लोथल से। अब बात करते हैं बनावली। बनावली कहाँ है? हरियाणा में है। बनावली हरियाणा में है, हरियाणा के हिसार जिले में है। उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आर एस बिष्ट द्वारा इसका उत्खनन करवाया गया था। यहाँ से लो, यहाँ से सभ्यता के तीन स्तरों प्रकाश में आए हुए हैं। दुर्ग निचले नगर में विभाजन नहीं है, एक ही प्राचीर से युक्त घेरा है। यहाँ से एक अग्निवेदिका, दीवार में ता, ताखे, मनकों के पास चबूतरे, मिट्टी का बना हल, जौ के दाने यहाँ से मिले हैं। यहाँ से तांबे का बाणाग्र तथा कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। सड़क, सड़कें न तो सीधी मिली हैं और न ही एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई प्राप्त होती। इस तरह से प्राप्त सड़कें यहाँ पर प्राप्त नहीं होती है। नाली पद्धति का अभाव है। नगर योजना शतरंज के बोर्ड के आकार का है। एक आयताकार राजप्रसाद जैसा विशाल भवन भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। इससे, इसे समृद्धों का शहर कहते हैं। घरों में बासवेसिन का साक्ष्य बड़े मकानों में मिला हुआ है। रोपड़ की बात करें, रोपड़ पंजाब में है। पंजाब में सतलज नदी के बाएं तट पर स्वतंत्रता के पश्चात सर्वप्रथम इसी का उत्खनन कराया गया था। अगर आपसे प्रश्न पूछता है स्वतंत्रता के बाद सर्वप्रथम किस पुरास्थल का उत्खनन कराया गया था, तो आप निश्चित रूप से किसका नाम लेंगे? रोपड़। कहाँ पर है? ये पंजाब में है। कहाँ है? पंजाब में है। और किस नदी के तट पर है? आपको बता दें ये सतलज नदी के तट पर है। कहाँ पर है? सतलज नदी के तट पर है। पंजाब की प्रमुख नदियों में से एक है। यहाँ से हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन अवशेष प्राप्त होते हैं। उत्तर पश्चिम भाग में कई समाधि स्थान मिले हैं। शवों को अंडाकार गड्ढे में दफनाया जाता था। किस तरह के गड्ढे बनाए जाते थे? अंडाकार गड्ढे बनाकर दफनाए जाते थे। किस तरह से? अंडाकार गड्ढे बनाकर इनको दफनाया गया है। कब्र से मिट्टी के गहने, शंख की चूड़ी, गोमेद के मनके तथा तांबे की अंगूठी मिली है। एक कब्रगाह में आदमी के साथ कुत्ते दफनाए जाने का साक्ष्य भी रोपड़ से प्राप्त हुआ है। यहाँ से तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। क्या मिली है? तांबे की कुल्हाड़ी भी मिली है। सुतकांगे डोर की बात करें।
सुतकांगेडोर। सुतकांगेडोर मकरान समुद्र तट में दास्क नदी के मुहाने पर है। यहाँ सभ्यता का सबसे पश्चिमी स्थल, यह सभ्यता का सबसे पश्चिमी स्थल है। 1927 में आर एल टाइन द्वारा इसकी खोज कराई गई थी। आगे की खुदाई जो है डेस ने खुदाई का कार्य किया था सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। यहाँ का दुर्ग एक प्राकृतिक चट्टान पर स्थित है, जिसके चारों तरफ से तरासे पत्थरों की दीवार मिली है। तरासे हुए पत्थरों की दीवार मिली है, बुर्ज के द्वार से बना हुआ है। यहाँ से मनुष्य
की अस्थि प्राप्त हुई है, मनुष्य की अस्थि प्राप्त हुई है, राख से भरा बर्तन प्राप्त हुआ है, ताम्र निर्मित वाणाग्र तथा वाणाग्र इस तरह का होता है, वाणाग्र प्राप्त हुआ है, कुल्हाड़ी
मिली है। यहाँ मुहरों मुहरें नहीं मिली है। आपको बता दें यहाँ से कोई मुहर सुतकांगेडोर से नहीं मिलती है। अब आप देखते हैं अगला है सौतकागोह। सौतकागोह क्या है? मकरान तट पर सादीकोर नदी के मुहाने पर यह जो है बलूचिस्तान पाकिस्तान में है और इसकी खोज उन्नीस सौ बासठ में हेल्प द्वारा। यहाँ दो टीले संभवतः बंदरगाही नगर था। यह जो है संभवतः क्या था? बंदरगाही नगर था। बंदरगाही नगर यह था, बंदरगाही नगर था। बालाकोट सोन मियानी खड़ी के पूर्व बिंदार नदी के मुहाने पर कराची से 88 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में अवस्थित था। इसका उत्खनन कार्य जो है, इसका उत्खनन कार्य उत्खनन कार्य डस ने अठारह सौ उन्नीस में किया था। पाक सैंधव और सैंधव स्तर के यहाँ पर मिले हैं। भवन कच्ची ईंट के एवं नालियां जो है पक्की ईंट से बने हैं। यहाँ फर्श पर प्लास्टर के प्रमाण भी मिले हैं। सीप उद्योग समृद्ध स्थिति में था, संभवतः बंदरगाही नगर रहा होगा। यह भी जो है संभवतः बंदरगाही नगर था। अगला है अल्लाह दीनो। अल्लाह दीनो जो है सिंधु और अरब सागर के संगम पर स्थित है ये, और यह पहला पूरा स्थल है जो किसी सागर के तट पर है। सागर तट पर स्थित यह पहला पूरा स्थल है।
अठारह उन्नीस सौ बयासी में फेयर सर्विस द्वारा इसका उत्खनन कराया गया है। यहाँ से तांबे की वस्तु तथा सोने चांदी के आभूषण मिले हैं। मिट्टी का बना एक खिलौना भी यहाँ से, खिलौना गाड़ी भी प्राप्त होती। कोट दीजी की बात करें, कोट दीजी जो है मोहनजोदड़ो से 50 किमी पूर्व में सिंधु के बाएं तट पर स्थित है। इसकी खोज जो है उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में कराया गया। तो उत्खनन कार्य जो है 1955 में एफ ए खान द्वारा खुदाई में कुल 16 स्तर प्राप्त हुए हैं। यहाँ की से प्राक सैंधव तथा सिंधुकालीन सभ्यता के प्रमाण प्राप्त होते हैं। पत्थर के नाव पर बने मन के मन का मकान के प्रमाण मिले हैं। मकान मिट्टी के सेलखड़ी के बने दो मुहरें मिली हैं। यहाँ पत्थर के वाणाग्र मिले हैं जो किसी अन्य स्थल से नहीं प्राप्त हुए हैं, किसी अन्य स्थल से नहीं मिले हैं। यहाँ मिट्टी के बर्तन, यहाँ मिट्टी के बर्तन का बाहरी भाग लाल रंग से रंगा जाता था। सबसे बड़ी खासियत है इसकी। मिट्टी के बर्तन पर पीपल की पत्ती, मयूर, सूर्य के प्रतीक, बारहसिंगे का चित्रण यहाँ पर प्राप्त हुआ है। अगला है अली मुराद, सिंध प्रांत में स्थित है ये। यहाँ से बैल की लघु मूर्तियां मिली हैं। कांसे की कुल्हाड़ी भी यहाँ से प्राप्त हुई है। आमरी की बात करें, यहाँ से बारहसिंघा का नमूना प्राप्त हुआ है। मांडा जो जम्मू कश्मीर में है, यह चिरांद नदी के किनारे है। किसके? चिनाद नदी, चिनाव नदी के किनारे है। कहाँ है? चिनाब नदी के किनारे है, चिनाब नदी के किनारे है और दक्षिण किनारे पर बसे उत्तरी स्थल है। जम्मू कश्मीर के अखनूर जिले में है ये। अठारह सौ बयासी में जेपी जोशी और मधुबाला द्वारा इसका उत्खनन कराया गया था। यहाँ से सभ्यता के तीन चरण प्राप्त हुए। कितने चरण प्राप्त हुए हैं? फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीनों चरण में इसके प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर तांबे के पंचदार पिन का तथा पूरे हड़प्पा क्षेत्र से के लिए लकड़ियों की आपूर्ति यहाँ से की जाती रही होगी। ये इसकी सबसे बड़ी खासियत है। भगवानपुरा, अगर अगला है आपका भगवानपुरा, भगवानपुरा जो है हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में है, सरस्वती नदी के दक्षिण किनारे पर है। जेपी जोशी द्वारा इसका उत्खनन कराया गया था। यहाँ से सैंधव के पतनमुखी अवशेष प्राप्त हुए हैं। कुनान से प्राक सैंधव प्रमाण मिले हैं। यहाँ से चांदी के मुकुट प्राप्त हो, क्या मिला है? चांदी का एक मुकुट प्राप्त हुआ है। इस तरह का चांदी का एक मुकुट प्राप्त हुआ है। सुरकोटदा की बात करें, यह कच्छ के पाकिस्तान के सिंध प्रांत में अवस्थित है। उत्खनन कार्य इसका जगपत जोशी द्वारा जो है उन्नीस ईस्वी में कराया गया था। यहाँ से दो दुर्गीकृत भाग मिले हैं। सुरक्षा दीवार दो प्रवेश द्वारों दक्षिण और पूर्व से हैं। दक्षिण पश्चिम, दक्षिणी पश्चिमी भाग में कब्रिस्तान, कलश समाधान के प्रमाण मिले हैं। यहाँ से, यहाँ पर बड़ी चट्टानों से ढकी एक कब्र मिली है। यहाँ से घोड़े की अस्थियाँ प्राप्त हुई हैं। यहाँ से मिट्टी के पहिएदार बैल भी प्राप्त हुआ है। अगला है धौलावीरा। यह गुजरात के कच्छ भरू भरूच तालुका में मानसर एवं मानहर नदियों के बीच में यह है। इसकी खोज जगपत जोशी द्वारा उत्खनन 1990 में आर एस बिष्ट द्वारा कराया गया था। भारत में स्थित सबसे बड़ा पूरा यह सबसे बड़ा स्थल है। यह 100 हेक्टेयर में विस्तृत है। यह भारत में मिलने वाला सबसे बड़ा है। नगर तीन भागों में दुर्ग, नगर तीन भागों में दुर्ग मध्यम एवं निचला भाग में विभाजित है। सबको घेरती हुई बाहरी दीवार प्रत्येक क्षेत्र की अलग अलग किलेबंदी की गई है। मध्यवर्ती भाग में तालाब तथा स्टेडियम के प्रमाण जुनी कुरान से भी स्टेडियम मिले हैं। यहाँ के लिपि के वर्ण काफी बड़े तथा दस अक्षरों वाला पट मिला है। धौलावीरा धौलावीरा के गोल मकान बुग्गा कुंभा कहलाते थे। यहाँ से घोड़े की कलाकृतियां मिली है। बड़ी संख्या में पालिशदार श्वेत पाषाण भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। यहाँ से रेन वाटर हार्वेस्टिंग के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं। हार्वेस्टिंग के साक्ष्य भी यहाँ से प्राप्त होते हैं। अब है देसलपुर। देसलपुर भुज जिले के मादर नदी के किनारे स्थित है। इसका उत्खनन 1964 के के बी सौंदर्य राजन द्वारा कराया गया था। यह प्राचीर युक्त नगर था। सुरक्षा प्राचीर स्थल स्थान स्थान पर बुर्ज मिले हैं। रोजदी यह जो है सौराष्ट्र में है। यहाँ पे तीन चरण विद्यमान हैं। बस्ती के चारों ओर बड़े पत्थरों की बनी हुई सुरक्षा दीवार है। घर कच्ची व पक्की ईंटों से निर्मित हैं। हाथी के अवशेष भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। अगला है कुंतासी। कुंतासी की बात करें तो राजकोट जिले में विकसित है और उत्तर से उत्तर सैंधव अवशेष मिले हैं। उत्खनन एम के धवलीकर और एम आर रावल द्वारा इसका कराया गया है। संभवतः बंदरगाही नगर रहा होगा ये। एक मकान से हजारों मनके तथा तीन अंगूठियां प्राप्त हुई हैं। रंगपुर की बात करें, काठियावाड़ में मादा नदी के समीप अन्वेषण कार्य माधव स्वरूप वस्त्र द्वारा 1931 में कराया गया था इसका, और रंगनाथ द्वारा इसकी खुदाई उन्नीस सौ तिरपन चौवन में कराई गई। यहाँ से उत्तर हड़प्पा, यहाँ से उत्तर हड़प्पा संस्कृति के साक्ष्य मिला है। यहाँ से मातृदेवी, मातृदेवी की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं, मुद्राएं नहीं मिली हैं। धान की भूसी तथा बाजरे के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुए हैं। क्या मिले हैं? धान की भूसी प्राप्त हुई है और बाजरा, बाजरा का दाना यहाँ से प्राप्त होता है। दायमाबाद, दायमाबाद की बात करें तो यह अहमदनगर, अहमदनगर जिले के प्रवरा नदी के बाएं तट पर सबसे दक्षिणी तट है ये। यहाँ से कांसे का रथ मिला है जिसमें दो बैल एक गाड़ीवान भी स्थित है। समाधान के प्रमाण भी मिले हैं। सुरकोटदा के समान कब्र के उत्तर में पत्थर रखे जाते थे। कुछ बर्तन पर सैंधव लिपि भी प्राप्त हुई है। आलमगीरपुर की बात करें तो बागपत, बागपत जिले में हिंडन नदी के बाएं तट पर सबसे पूर्वी स्थल है। यह उत्तर प्रदेश में है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में है। यहाँ से उत्तरकालीन सैंधव चरण के प्रमाण प्राप्त होते हैं। रोटी बेलने की चौकी मिली है। बर्तनों पर मोर और गिलहरी के चित्रकारी है। एक रिछ और एक सांप की मूर्ति भी यहाँ से प्राप्त हुई है। हुलास भी उत्तर प्रदेश में है। यह उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले में स्थित है। हुलास जो है उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले में स्थित है। यहाँ से उत्तरकालीन सैंधव चरण के प्रमाण प्राप्त होते हैं। नेवासा बात करें, नेवासा से अंगूठी में लिपटे हुए रेशम का साक्ष्य मिलता है, जो सूती वस्त्र, जो सूती वस्त्र के विकास को दर्शाता है, विकास को दर्शाता है। मालवण, मालवण की बात करें, यह जो है सूरत, सूरत गुजरात ताप्ती नदी के मुहाने पर खोज जो है आलचीन द्वारा उत्खनन जेपी जोशी द्वारा 1970 में कराया गया था। मांडा से पूर्व पश्चिम की ओर जाती हुई एक खाई मिली है जिसे सिंचाई के नहर कहा जाता है। राखी गढ़ी की बात करें, जींद हरियाणा में यह मिला है और इसकी खोज जो है सूरज भान और भगवान देव द्वारा कराया गया था। विशालतम नगरों में से एक है ये।
मीताथल की बात करें तो मीताथल भवा भिवानी हरियाणा उत्खनन जो है सूरज भान द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ में कराया गया था। यमुना का प्राचीनतम प्रवाह मार्ग यहाँ से प्राप्त होता है। यहाँ से पान पात्र, शंख की चूड़ियां तथा पत्थर की अंगूठी प्राप्त हुई है। विभिन्न क्षेत्रों से कच्चा माल की अगर बात करें तो ये जो है आपको बता दें कच्चा माल क्षेत्र और कच्चा माल प्राप्त करने के लिए कहाँ से प्राप्त किए जाते थे आपको बता दें तो ये जो है आर्सेनिक युक्त तांबा जो है लोथल और टिन अफगानिस्तान से प्राप्त होता था। और तांबा की बात करें राजस्थान से खिंती ओबामा से प्राप्त होते थे, ईरान अफगानिस्तान से ये प्राप्त होता था। सोना की बात करें, सोना जो है प्राप्त होता था कहाँ से? अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान तान के कोलार से प्राप्त होता था। कहाँ से प्राप्त होता था? कोलार, कोलार से प्राप्त होता था। लाज वर्द और यह नील रत्न यहाँ से प्राप्त होते थे, नील रत्न। और यह कहाँ था? बदसखां, बदसखां प्राप्त होता था। यहाँ बदसखां से नीलमणि, नीलमणि प्राप्त होती थी महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र से यह प्राप्त होती थी। यह कहाँ से? हरितास्म और फिरोजा, यह कहाँ से प्राप्त होता था? दक्षिण एशिया और ईरान से प्राप्त होता था। सेलखड़ी, सेलखड़ी यह जो है बलूचिस्तान, चिस्तान, गुजरात, राजस्थान से। शंख, कौड़ियाँ सौराष्ट्र और दक्षिण भारत से प्राप्त होती थी। और ईरान अफगानिस्तान से भी ये प्राप्त होते थे। ईरान अफगानिस्तान राजस्थान से शिलाजीत और हिमाचल क्षेत्र से प्राप्त होते थे। गोमेद गुजरात से प्राप्त होता था। ये जो है इसका क्षेत्र रहा है, आपको बता दें ये यहाँ से प्राप्त होते थे। ठीक है, तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, और हमारे साथ जुड़े रहें। Manoj IAS YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जय हिंद।